हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel educatedbharat में। दोस्तों आज का वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के वीडियो में हम ऑर्गेनाइजेशंस के मेंबर्स की trick देखेंगे जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछी जाती है और हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन अगर आप ये वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आज के बाद आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है ऑर्गेनाइजेशंस के मेंबर याद रखने में, क्योंकि ये trick इतनी आसान है कि आपको ईजिली याद भी हो जाएगी और लंबे समय तक आपको याद रहेगी। बस आपको करना इतना है कि इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। चलिए देखिए आज हम कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर की trick देखने वाले हैं। तो ASEAN, Sco, Saarc, BIMSTEC, G7 और G20, इन सभी के मेंबर्स को कैसे याद रखना है इसकी बहुत आसान सी हम trick देखते हैं। सबसे पहले देखिए ASEAN. ASEAN का पूरा नाम क्या है? तो association of South East Asian nation. सबसे ज़्यादा तो एग्जाम में क्वेश्चन यही पूछ लिया जाता है कि ASEAN का पूरा नाम क्या है, सबके फुल फॉर्म आपको याद होने चाहिए। तो association of South East Asian nation ये ASEAN का पूरा नाम है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो जकार्ता इंडोनेशिया में ASEAN का मुख्यालय है। और ASEAN में कितने सदस्य हैं? तो टोटल 11 सदस्य हैं ASEAN में। अब ये 11 सदस्यों को याद रखने की trick क्या है, क्योंकि इन्हीं 11 में से पूछा जाता है किसी भी मेंबर के बारे में, तो ये 11 मेंबर्स याद रखना हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। trick क्या है हमारी? एमबीबीएस टीसी आईपीएल देखे टीवी पर। समझ जाइए कोई टीसी है जो क्या है एमबीबीएस, तो एमबीबीएस टीसी क्या देखे? आईपीएल देखे, किसमें देखेगा? टीवी पर। तो आपको ये बहुत आसानी से याद हो जाएगी। बस आपको सुबह उठकर 4-5 बार इसे रिपीट करना है कि एमबीबीएस टीसी आईपीएल देखे टीवी पर। देखिए एम से क्या हो जाएगा? मलेशिया, बी से हो जाएगा बर्मा जिसे अब हम म्यांमार कहते हैं, और नेक्स्ट बी से हो जाएगा ब्रुनई, एस से हो जाएगा सिंगापुर, टी से हो जाएगा थाईलैंड, सी से हो जाएगा कंबोडिया, आई से इंडोनेशिया, पी से फिलीपींस, एल से हो जाएगा लाओस, टी से हो जाएगा तिमोर और वी से हो जाएगा वियतनाम। देखिए जो तिमोर है, आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जाएगा कि ASEAN का 11वां मेंबर कौन बना है, तो ये जो तिमोर है, तिमोर लेस्ते, ये 11वां मेंबर है ASEAN का। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये चीज़ याद रखनी है क्योंकि यही क्वेश्चन बनेंगे अगर ASEAN से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो। तो बहुत ही ईजी सी trick है, एमबीबीएस टीसी आईपीएल देखे टीवी पर, इसको बार बार बोलिए आपको आसानी से याद हो जाएगी। आगे देखते हैं, आगे जो ऑर्गेनाइजेशन है वो है Sco, Shanghai corporation organisation. ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका भी फुल फॉर्म पूछा जाता है, तो आपको सबसे पहले सभी ऑर्गेनाइजेशन के फुल फॉर्म याद होना जरूरी है। इसके बाद देखिए इसका मुख्यालय कहाँ पर है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो वो है बीजिंग चाइना। ठीक है, Sco का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, वो है बीजिंग चाइना। इसमें कितने सदस्य हैं, तो इसमें 9 सदस्य हैं।
अब इन सदस्यों को याद करने की trick क्या है, तो बिल्कुल आसानी से आप इसे याद कर सकते हैं। आपको याद रखना है ट्रक की पिक, बस क्या याद रखना है, ट्रक की पिक। ट्रक में क्योंकि हम स्पेलिंग में सी भी लिखते हैं, लेकिन आपको याद रखना है कि यहाँ पे ट्रक क्या है, टी आर यू के, बस टी आर यू के यहाँ पर ट्रक है और ट्रक की पिक। अगर आप इतना याद रख लेते हैं तो आपको Sco के 9 मेंबर बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। देखिए जो टी लिखा है, टी से क्या है, तजिकिस्तान, फिर आर से क्या है, रशिया, फिर यू से क्या है, उज्बेकिस्तान, के से क्या है, कजाकिस्तान, फिर देखिए की में जो के है उससे है किर्गिस्तान, फिर आई से हो जाएगा ईरान, पी से हो जाएगा पाकिस्तान, आई से हो जाएगा इंडिया और सी से हो जाएगा चाइना। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप trick से याद कर लीजिए, बस ट्रक की पिक आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा। अब देखिए आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Sco का नौवां मेंबर कौन बना है, तो यहाँ पर सही आंसर है ईरान। देखिए बाकी सब पहले से थे, ईरान अभी 2023 में ही ऐड हुआ है, तो ये पूछा जाने के पूरे चांसेस हैं कि Sco का नौवां मेंबर कौन बना है, तो वो बना है ईरान। तो इसे अच्छे से याद रख लीजिए, ट्रक की पिक इसकी trick है जिससे आप आसानी से Sco के 9 मेंबर्स को याद रख सकते हैं। आगे देखिए Saarc, Saarc का पूरा नाम क्या है, तो South Asian Association for Regional Cooperation, ये Saarc का पूरा नाम है। सभी के फुल फॉर्म याद करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद इसका मुख्यालय कहाँ पर है, Saarc का मुख्यालय, तो काठमांडू नेपाल में Saarc का मुख्यालय है। सदस्य कितने हैं Saarc में, तो 8 सदस्य हैं, 8 सदस्यों का ग्रुप है Saarc. अब देखिए इसे याद करने की trick क्या है, बहुत आसान सी है, एमबीबीएस पेन। जब भी कोई एमबीबीएस एग्जाम देता है तो बहुत पेन में उसके एग्जाम निकलते हैं क्योंकि बहुत पढ़ना पड़ता है, तो एमबीबीएस पेन से आप इसको याद रख सकते हैं। एम से क्या है, मालदीव्स है, बी से बांग्लादेश, एक और बी से भूटान और एस से श्रीलंका। तो यहाँ पर हो गया एमबीबीएस। अब पेन देखिए तो पी से है पाकिस्तान, ए से है अफगानिस्तान, आई से है इंडिया और एन से है नेपाल। अगर आप इसे एमबीबीएस पेन से याद करेंगे, ये trick अगर आपने याद कर ली तो Saarc के मेंबर आप कभी भी नहीं भूलने वाले हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। आगे देखते हैं, आगे देखिए Bimstec. Bimstec का फुल फॉर्म भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में, तो Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, ये पूरा नाम है Bimstec का, जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। Bimstec का मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये ढाका बांग्लादेश में है। कहाँ पर ये, ढाका बांग्लादेश में। इसके सदस्य कितने हैं, तो 7 सदस्य हैं Bimstec के। अब देखिए Bimstec के मेंबर्स को याद रखने की trick क्या है, तो Bimstec भूलना नहीं, बस आपको ये याद रखना है कि Bimstec को हमें भूलना नहीं है। तो Bimstec में आगे के जो 5 ये आपको दिख रहे हैं अल्फाबेट, इन्हीं से हम 5 कंट्री याद कर लेंगे और बाकी दो एक भूलना से और एक नहीं से, तो ऐसे टोटल हम 7 कंट्रीज याद कर लेंगे। तो बिम में सबसे पहले देखिए बी से क्या है, बांग्लादेश है, आई से क्या है, इंडिया है, एम से क्या है, म्यांमार है, एस से श्रीलंका है, टी से थाईलैंड है। और यहाँ पे जो भूलना है, भूलने से याद रखना है भूटान और नहीं से याद रखना है नेपाल। तो आसान सी trick है कि Bimstec भूलना नहीं। अगर आप Bimstec को नहीं भूलेंगे तो आप आसानी से याद रख जाएंगे क्या इसकी trick, इसके मेंबर्स को याद करने की trick. तो बहुत आसान सी trick है, इसे ज़रूर सुबह उठकर याद कीजिए, आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और हमें मोटिवेट कीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। चलिए आगे देखते हैं G7 group of seven. अब ग्रुप ऑफ सेवन के मेंबर्स को हम कैसे याद रख सकते हैं, तो इसे याद रखने की trick है जर्मनी फेंके जूस। बस आपको इतना याद रखना है कि जो जर्मनी है वो फेंक रही है कुछ, क्या फेंक रही है, जूस फेंक रही है। तो जर्मनी फेंके जूस। जर्मनी से आपको सबसे पहले कौन सी कंट्री याद रखनी है, खुद जर्मनी याद रखना है। फेंके से आपको याद रखना है फ्रांस। इसके बाद देखिए जूस में ये जो पांच अल्फ़ाबेट हैं इन सभी से हम देखेंगे। जे से क्या हो जाएगा जापान, यू से क्या हो जाएगा यूएसए, आई से क्या हो जाएगा इटली, सी से हो जाएगा कनाडा और ई से हो जाएगा इंग्लैंड। ये सभी मेंबर है किसके, G7 के। मोस्ट इंपॉर्टेंट है G7, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो बस आप आसान सी trick याद रख लीजिए, जर्मनी फेंके जूस, और बस आपको याद हो जाएंगे G7 के सारे के सारे मेंबर्स। आगे देखते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है अभी G20, क्योंकि G20 इस बार भारत में हुआ है, इसलिए इसके मेंबर्स को याद रखना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके मेंबर का शॉर्ट्स भी डाला था मैंने कि आप आसानी से देख सकते हैं। देखिए इसकी trick क्या है, गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में काम करती है। देखिए जो हिंदी में लिखा है इससे कोई trick नहीं है, लेकिन ये जितने इंग्लिश के वर्ड है इससे सारी कंट्री है। जी से क्या है, गुरुजी में जो जी है उससे है जर्मनी, यू से है यूएसए, आर से याद करना है रशिया और यू से याद करना है यूके। तो ये आपका कंप्लीट हो जाएगा गुरु। उसके बाद जी में जे से होगा जापान, आई से होगा इंडिया। उसके बाद देखिए जी भी कंप्लीट हो गया। अब बारी है सीता की, तो एस से हो जाएगा सऊदी अरब, आई से हो जाएगा इंडोनेशिया, टी से हो जाएगा टर्की, ए से हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। तो सीता भी कंप्लीट हो गया। अब ए बी यानी कि अब, अब से क्या याद करना है, तो ए से करना है अर्जेंटीना और बी से करना है ब्राजील, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर है एस एस सी, तो देखिए एस से हो जाएगा साउथ कोरिया, अगले एस से हो जाएगा साउथ अफ्रीका और सी से हो जाएगा कनाडा और एफ सी आई, तो एफ का मतलब है फ्रांस, सी का मतलब है चाइना और आई का मतलब है इटली और मे, देखिए मे काम करती है यानी कि एम ई, तो मे से हो जाएगा मैक्सिको और यू से हो जाएगा यूरोपियन यूनियन। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि G20 की सबमिट कहाँ पर हुई है, भारत में हुई है, इसलिए इसके मेंबर्स जो अभी हमारे यहाँ गेस्ट बनकर भी आए थे, इसलिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसे आप बहुत अच्छे से देख लीजिए, आसान सी trick है बस, क्या है, गुरुजी सीता अब S S C F C I में काम करती है। अगर आप सुबह उठ के इसे याद कर लेते हैं बहुत आसानी से आपको याद हो जाएगा और आप ये कभी भी नहीं भूलेंगे और जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है उन सभी के मेंबर्स आपको हमेशा याद रहेंगे। यहीं पर दोस्तों हमने जो सिक्स मैंने लिए थे ऑर्गेनाइजेशन जिनके मेरे को आपको याद कराना था, क्योंकि ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगर आपको लगता है कि और भी ऑर्गेनाइजेशन है जिनके मेंबर्स आपको याद नहीं हो रहे हैं तो आप कमेंट करके मुझे बताइए, मैं उसका वीडियो भी आपके लिए ज़रूर बनाऊंगी, trick बनाऊंगी उसके लिए, ताकि आप आसानी से उसे याद कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।